Bharat लगातार तरक्कियों की बुलंदियाँ छू रहा है, चाहे आर्मी को अपग्रेड करना हो या स्पेस में कदम रखना, सरकार देश के प्रगति और उन्नति के लिए काम कर रही है। यही वजह है कि Bharat में गगनयान मिशन को लॉन्च किया गया है, जिसमें चार भारतीय एस्ट्रोनॉट 40 वर्ष बाद अंतरिक्ष में जाने वाले हैं, जिसका काउंटडाउन भी शुरू हो चुका है। अब ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि एस्ट्रोनॉट कौन होते हैं और कैसे इनकी ट्रेनिंग दी जाती है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं। बचपन में अपोलो, ग्रेविटी जैसी फिल्में देखकर स्पेस में जाने को लेकर इंस्पायर तो ज़रूर हुए होंगे और बड़े होकर एस्ट्रोनॉट बनने का सपना देखा होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें, नासा या इसरो में एस्ट्रोनॉट बनना इतना आसान नहीं होता है। स्पेस में ज़ीरो ग्रेविटी होती है, इसके लिए एस्ट्रोनॉट को खास तरह की ट्रेनिंग दी जाती है। एस्ट्रोनॉट को स्पेस वॉक की ट्रेनिंग के लिए एक बड़े इंडोर पुल में चला जाता है। इस पुल में इंटरनेशनल स्पेस सेंटर की तरह वातावरण को तैयार किया जाता है, जहां एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग लेते हैं। इतना ही नहीं, एस्ट्रोनॉट को इमरजेंसी लैंडिंग के लिए रेगिस्तान जैसे जगह का चुनाव कर सर्वाइवल ट्रेनिंग भी दी जाती है, जिसमें माइक्रो ग्रेविटी और मेडिकल ट्रेनिंग शामिल होती है। इसके साथ ही एस्ट्रोनॉट बनने के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात कुछ ज़रूरी योग्यता भी चाहिए होती है। इसके लिए सबसे पहली बात तो अप्लाई करने वाला Bharat का नागरिक होना चाहिए। वहीं एजुकेशन की बात की जाए तो इसरो का एस्ट्रोनॉट बनने के लिए इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस, बायोलॉजी या मैथमेटिक्स में बैचलर डिग्री होनी चाहिए। वहीं डॉक्टरेट या एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की डिग्री भी इसके लिए ज़रूरी होती है। इसके साथ आपको ये भी बता दें, पहले जब एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष में जाते थे वहाँ खाने की दिक्कत होती थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो पहले सॉफ्ट फूड या बेबी फूड लेकर जाते थे जो ट्यूब के रूप में होता था, लेकिन अब टेक्नोलॉजी में काफ़ी बदलाव हुआ, जिसके कारण अब अंतरिक्ष यात्री स्पेस में थर्मोस्टेबलाइज्ड कम नमी वाले खाने ले जाते हैं। फिलहाल गगनयान मिशन के लिए जिन एस्ट्रोनॉट को ट्रेनिंग दी जा रही है वो एयरफोर्स के स्टार पायलट्स हैं। अभी के लिए इतना ही, फिर हाजिर होंगे एक और नई खबर के साथ।